हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Govt Exam Study में। दोस्तों, आज हम आपको धाराओं के बारे में कुछ बताने जा रहे हैं। धाराएँ यानी कि ocean currents. आप सबको ये बात पता होगी कि ocean currents दो तरह की होती हैं। एक आपकी गर्म धाराएँ यानी कि वार्म करंट्स, दूसरी आपकी शीत धाराएँ यानी कि cold currents. देखिए दोस्तों, आपको पता है इनसे जुड़े हुए प्रश्न हर परीक्षा में पूछे जाते हैं। आज हम आपको एक बहुत ही साधारण सी ट्रिक बताएँगे जिनसे कि आप इन सब के जो प्रश्न आते हैं उसको कभी भी गलत नहीं करेंगे। दोस्तों, इसके लिए मैंने एक कहानी बनाई हुई है। उस कहानी को आप सुनेंगे, आपको सारी करंट्स एकदम अच्छे से क्लियर हो जाएँगी। दोस्तों, जो ये धाराओं वाले क्वेश्चन आते हैं वो ज़्यादातर यही पूछे जाते हैं कि कौन सी धारा आपकी गर्म है और कौन सी धारा आपकी शीतल, यानी कि कौन सी धारा आपकी cold currents है। ठीक है दोस्तों, तो आज मैं आपको इस वीडियो में जो ट्रिक बताने जा रही हूँ वो इस चीज़ की बताने जा रही हूँ जिससे कि आपको cold currents याद रहेंगी, यानी कि शीत धाराएँ आपको याद रहेंगी। और अगर आपको शीत धाराएँ याद हो गई तो बची कौन सी, जो बची होंगी वो आपकी सारी गर्म धाराओं में आ जाएँगी। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं कहानी अपनी। एक काला अमीर आदमी था। इतना अमीर था कि उसके पास नहर थी जिसमें वो नहाता था। देखिए, काला से आपको पता चल जाएगा कैलिफोर्निया। कैलिफोर्निया जो है वो भी आपकी शीत करंट है, यानी कि कोल्ड करंट है। और नहर यानी कि कैनाल, इंग्लिश होती है उसकी, इससे आपको क्या जुड़ जाएगा, कैनरी, यानी कि कैनरी करंट, वो भी आपकी कौन सी है, शीत करंट है, शीत धारा है। ठीक है, तो ये दोनों आपकी कोल्ड करंट होगी, कैलिफोर्निया और कैनरी। इसी कहानी से आपको याद रखना है, कैलिफोर्निया और कैनरी दोनों आपकी कोल्ड करंट है, शीत धारा है। सी सी से भी आप याद रख सकते हैं कि कोल्ड है। आगे देखिए, उसके पास एक बड़ा सा बंगला था, बगीचा भी था और आलीशान सोफा भी था। ठीक है दोस्तों, तो बंगले से आपको पता चल जाएगा कौन सी करंट आ रही है, बेंगुएला। बेंगुएला करंट, ये भी आपकी कोल्ड करंट होती है, ये एक करंट हो गई। दूसरी गार्डन से क्या हो गई, ग्रीनलैंड करंट, ये भी आपकी कोल्ड करंट है। और सोफे से क्या हो जाएगा, sofa, S O F A, F A से आपका लास्ट वाला जो मैंने लिखा है फॉकलैंड, फॉकलैंड आपकी एक कोल्ड करंट हो गई। और सोफा से सो से क्या हो गई, ओखॉट्स, ओयाशियो और कुरिल। ये कोई भी एस एच वाली या एस आई ओ वाली चीज़ आए वो आपकी क्या हो जाएगी, सोफा के एस ओ से हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ से क्या हो गया आपके पास, बंगला से बेंगुएला, गार्डन से ग्रीनलैंड, सोफा के एस ओ से ऑकहॉट्स या ओयाशियो या कुरिल और एफ ए से फॉकलैंड। ठीक है दोस्तों, ये सब आपकी कोल्ड करंट है। उसके पास एक लैब्राडोर डॉग भी था जिसे बोल्ट मूवी बहुत पसंद थी और अंटार्कटिका उसकी पसंदीदा दीदा जगह थी। देखिए दोस्तों, ऐसे आपको पता भी है, इतना अमीर आदमी था कि उसका कुत्ता जो था उसे भी मूवी देखना पसंद था। तो लैब्राडोर डॉग था, लैब्राडोर भी आपकी क्या है, कोल्ड करंट। बोल्ट मूवी आपको पता होगी, अगर नहीं पता तो देख लीजिएगा, बहुत अच्छी एक कुत्ते के ऊपर ही, डॉग के ऊपर ही मूवी बनी हुई है। वो बोल्ट मूवी बहुत पसंद थी उसके डॉग को। इस बोल्ट से आपको याद रहेगा हमबोल्ट और पेरुवियन, ये आपकी कोल्ड करंट है। और अंटार्कटिका उसकी पसंदीदा जगह थी, तो अंटार्कटिका आपका ये भी कोल्ड करंट हो गई। ठीक है दोस्तों, अब आपको यही कहानी खाली याद रखनी है। काला आदमी था, काले से आपको कैलिफोर्निया हो गई, नहर थी, नहर से आपको कैनाल यानी कैनरी हो गई, बंगला से बेंगुएला, गार्डन से ग्रीनलैंड और सोफे से आपको फॉकलैंड और आशियो हो गई, लैब्राडोर से लैब्राडोर करंट हो गई, बोल्ट से हमबोल्ट और पेरुवियन हो गई और अंटार्कटिका करंट हो गई आपकी। ठीक है दोस्तों, यही छः सात आपकी करेंट्स हैं जो cold currents हैं। अब किसी भी क्वेश्चन में अगर आपके पास क्वेश्चन कुछ भी आएगा, cold currents आपको पता है तो आप अपने आप उसमें मार लेंगे। पूछा जाएगा कौन सी करंट कोल्ड नहीं है, आप बता लेंगे। कौन सी करंट इसमें से शुष्क है आप बता लेंगे, क्योंकि आपको कोल्ड सारी पता हो गई है। Thank you दोस्तों पूरी वीडियो देखने के लिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन दबा के सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल सके।